Hello friends, welcome back to my YouTube channel Arts Students Corner. आपका फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे जिसका कि नाम है ARTS STUDENTS CORNER। तो जैसा कि आप लोग को अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं contemporary worldpolitics का बुक का chapter 4 Alternative Centres of Powers। ये है Class 12, अ, political science। तो इसके पहले के चैप्टर्स, इसके बाद के भी कुछ चैप्टर्स मैंने अपने चैनल पर डाल दिए हैं, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वो भी आप लोग देखिएगा, सपोर्ट कीजिएगा इस, ताकि मैं आप लोग के लिए एक्सप्लेनेशंस के साथ साथ notes, hand written notes, MCQ questions, और series of objective marathon series ऐसा सब कुछ ला सकूँ, एनसीईआरटी सॉल्यूशन सब कुछ ला सकूँ। तो I need your support, support कीजिए, आपको सपोर्ट के बदले बहुत कुछ मिलेगा, नॉलेज मिलेगी आपको। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और एक और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अपने साथ बुक्स खोल के बैठिएगा, उससे आपको चैप्टर को समझने में आसानी होगी। तो जैसा कि आप लोग को दिख रहा होगा स्क्रीन पे है ये चैप्टर 4, मैंने बुक का नाम बता दिया contemporary worldpolitics, ठीक है, उसका हम लोग ये चैप्टर 4 पढ़ेंगे, Alternative Centres of Power, जिसका कि मतलब होता है सत्ता के वैकल्पिक केंद्र। यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा ओवरव्यू दिया हुआ है। ओवरव्यू का मतलब होता है परिचय, मतलब इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं उसका कुछ परिचय यहाँ पे कुछ दिया हुआ है संक्षेप में कि यहाँ इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो इसको हम लोग पहले पढ़ लेते हैं लाइन बाय लाइन, उसका हिंदी समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग चैप्टर के टॉपिक्स की तरफ बढ़ेंगे, जिसको भी हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ के उसका फिर हिंदी मीनिंग समझेंगे। तो शुरू करते हैं हम लोग ओवरव्यू से। यहाँ से शुरू होता है हमारा overview. After the end of the bipolar structure of world politics in the early 1990s, it became clear that alternative centers of political and economic power could limit America's dominance. 1990 के दशक के शुरू में विश्व राजनीति में दो सॉरी, दो ध्रुवीय व्यवस्था के टूटने के बाद यह स्पष्ट हो गया कि राजनैतिक और आर्थिक सत्ता के वैकल्पिक केंद्र कुछ हद तक अमेरिका के प्रभुत्व को सीमित करेंगे। Thus in Europe, the European Union EU and in Asia, the Association of Southeast Asian Nations यानी कि ASEAN have emerged as forces to reckon with while evolving regional solutions अच्छा have, uh, as forces to reckon with. Europe में यूरोपीय संघ और एशिया में दक्षिण पूर्व एशिया राष्ट्रों के संगठन आसियान के का उदय दमदार शक्ति के रूप में हुआ। While evolving regional solutions to their historical enmities and weakness, both the EU and the ASEAN have developed alternative institutions and conventions that build a more peaceful and cooperative regional order and have transformed the countries in the region into prosperous economies.
यूरोपीय संघ और आसियान दोनों ने ही अपने अपने इलाके में चलने वाली ऐतिहासिक दुश्मनियों और कमजोरियों का क्षेत्रीय स्तर पर समाधान ढूंढा। साथ ही इन्होंने अपने अपने इलाकों में अधिक शांतिपूर्ण और सहकारी क्षेत्रीय व्यवस्था विकसित करने तथा इस क्षेत्र के देशों की अर्थव्यवस्थाओं का समूह बनाने की दिशा में भी काम किया। The economic rise of China has made a dramatic impact on world politics. In this chapter, we take a look at some of these emerging alternative centers of power and assess their possible role in the future. चीन के आर्थिक उभार ने विश्व राजनीति पर काफ़ी नाटकीय प्रभाव डाला। इस अध्याय में हम सत्ता के उभरते हुए कुछ वैकल्पिक केंद्रों पर एक नज़र डालेंगे और यह जांचने की कोशिश करेंगे कि भविष्य में उनकी क्या भूमिका हो सकती है। इस चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक आप लोग के स्क्रीन पे है, यूरोपियन यूनियन आप लोग को दिख रहा होगा, यूरोपीय संघ जिसका कि मतलब होता है। इसी को हम लोग अभी पढ़ने जा रहे हैं, यहीं से इस चैप्टर को शुरू करते हैं। As the Second World War came to an end, many of Europe's leaders grappled with the question of Europe. जब दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हुआ तब यूरोप के अनेक नेता यूरोप के सवालों को लेकर परेशान रहे। Should Europe be allowed to revert to its old rivalries or be reconstructed on principles and institutions that would contribute to a positive conception of international relations? क्या यूरोप को अपनी पुरानी दुश्मनियों को फिर से शुरू करना चाहिए या अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में सकारात्मक योगदान करने वाले सिद्धांतों और संस्थाओं के आधार पर उसे अपने संबंधों को नए सिरे से बनाना चाहिए? The Second World War shattered many of the assumptions and structures of which the European states had based their relations. In 1945, the European states confronted the ruin of their economies and the destruction of the assumptions and the structure on which Europe had been founded. दूसरे विश्व युद्ध ने उन अनेक मान्यताओं और व्यवस्थाओं को ध्वस्त कर दिया जिसके आधार पर यूरोपीय देशों के आपसी संबंध बने थे। 1945 तक यूरोपीय देशों ने अपनी अर्थव्यवस्थाओं की बर्बादी तो झेली ही, उन मान्यताओं और व्यवस्थाओं को ध्वस्त होते हुए भी देख लिया जिन पर यूरोप खड़ा हुआ था। European integration after 1945 was aided by the Cold War. 1945 के बाद यूरोप के देशों में मेल मिलाप को शीत युद्ध से भी मदद मिली। America extended massive financial help for reviving Europe's economy under what was called the Marshall Plan. America ने यूरोप की अर्थव्यवस्था के पुनर्गठन के लिए जबरदस्त मदद की। इसे मार्शल योजना के नाम से जाना जाता है। The US also created a new collective security structure under NATO. America ने नेटो के तहत एक सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था को जन्म दिया। Under the Marshall Plan, the Organization for European Economic Cooperation OEEC was established in 1948 to channel aid to the West European states. Marshall योजना के तहत ही 1948 में यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना की गई, जिसके माध्यम से पश्चिमी यूरोप के देशों को आर्थिक मदद दी गई। It became a forum where the Western European states began to cooperate on trade and economic issues.
यह एक ऐसा मंच बन गया जिसके माध्यम से पश्चिमी यूरोप के देशों ने व्यापार और आर्थिक मामलों में एक दूसरे की मदद शुरू की। The Council of Europe established in 1949 was another step forward in political cooperation. उन्नीस सौ उनचास में गठित यूरोपीय परिषद राजनैतिक सहयोग के मामले में एक अगला कदम साबित हुई। The process of economic integration of European capitalist countries proceeded step by step. Timeline, see timeline of European integration leading to the formation of the European Economic Community in 1957. Europe के पूंजीवादी देशों की अर्थव्यवस्था के आपसी एकीकरण की प्रक्रिया चरणबद्ध ढंग से आगे बढ़ी। इस एकीकरण का कालक्रम आप देख सकते हैं और इसके परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ सत्तावन में यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी का गठन हुआ। आप लोग को पता ही है, मेरे को थोड़ा वो सोचना पड़ता है। अगर आप लोग मेरे व्यूअर्स होंगे तो आप लोग को पता होगा, नहीं व्यूअर्स होंगे तो आप लोग समझिए कि मैं क्यों रुकी थी। This process acquired a political dimension with the creation of the European Parliament. The collapse of the Soviet bloc put Europe on a fast track and resulted in the establishment of European Union in 1992. Soviet गुट के पतन के बाद इस प्रक्रिया में तेजी आई और उन्नीस सौ बानवे में इस प्रक्रिया की परिणति यूरोपीय संघ की स्थापना के रूप में हुई। The foundation was thus laid for a common foreign and security policy, cooperation on justice and home affairs and the creation of a single currency. यूरोपीय संघ के रूप में समान विदेश और सुरक्षा नीति, आंतरिक मामलों तथा न्याय से जुड़े मुद्दों पर सहयोग और एक समान मुद्रा के चलन के लिए रास्ता तैयार हो गया। The European Union has evolved over time from an economic union to an increasingly political one. एक लंबे समय में बना यूरोपीय संघ आर्थिक सहयोग वाली व्यवस्था से बदलकर ज़्यादा से ज़्यादा राजनीतिक रूप लेता गया। The EU has started to act more as a nation state. अब यूरोपीय संघ स्वयं काफ़ी हद तक एक विशाल राष्ट्र राज्य की तरह ही काम करने लगा है। While the attempts to have a constitution for the EU have failed, it has its own flag, anthem, founding date and currency. हालाँकि यूरोपीय संघ का एक संविधान बनाने की कोशिश तो असफल हो गई, लेकिन इसका अपना झंडा, गान, स्थापना दिवस और अपनी मुद्रा है। It has also some form of a common foreign and security policy in its dealings with other nations. अन्य देशों से संबंधों के मामले में इसने काफ़ी हद तक साझी विदेश और सुरक्षा नीति भी बना ली है। The European Union has tried to expand areas of cooperation while acquiring new members, specially from the erstwhile Soviet bloc. नए सदस्यों को शामिल करते हुए यूरोपीय संघ ने सहयोग के दायरे में विस्तार की कोशिश की है। नए सदस्य मुख्यतः भूतपूर्व सोवियत खेमे के थे।
यह प्रक्रिया आसान नहीं रही। अनेक देशों के लोग इस बात को लेकर कुछ खास उत्साहित नहीं थे कि जो ताकत उनके देश की सरकार को हासिल थी वह अब यूरोपीय संघ को दे दी जाए। There are also reservations about including some new countries within the EU. यूरोपीय संघ में कुछ देशों को शामिल करने के सवाल पर भी असहमति है। The EU has economic, political and diplomatic and military influence. यूरोपीय संघ का आर्थिक, राजनैतिक, कूटनीतिक तथा सैनिक प्रभाव बहुत जबरदस्त है। The EU is the world's second biggest economy with a GDP of more than seventeen dollar trillion in 2016, next to that of the United States of America. 2016 में यह दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी और इसका सकल घरेलू उत्पादन सत्रह हजार अरब डॉलर से ज़्यादा था, जो अमेरिका के ही लगभग है। Its currency, the euro, can pose a threat to the dominance of the US dollar. Its shares of world trade is much larger than that of the United States, allowing it to be more assertive in trade disputes with the US and China. इसकी मुद्रा यूरो, यूरो अमेरिक, अमेरिकी डॉलर के प्रभुत्व के लिए खतरा बन सकती है। विश्व व्यापार में इसकी हिस्सेदारी अमेरिका से तीन गुना ज़्यादा है और इसी के चलते यह अमेरिका और चीन से व्यापारिक विवादों में पूरी धौंस के साथ बात करता है। Its share of world trade is much larger than that of the United States, allowing it to be more assertive in trade disputes with the US and China. Its economic power gives it influence over its closest neighbors as well as in Asia and Africa. इसकी आर्थिक शक्ति का प्रभाव इसके नज़दीकी देशों पर ही नहीं बल्कि एशिया और अफ्रीका के दूर दराज के मुल्कों पर भी है। यह विश्व व्यापार संगठन जैसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठनों के अंदर एक महत्वपूर्ण समूह के रूप में काम करता है। Okay, तो The EU also has political and diplomatic influence. Two members of the EU, Britain and France, hold permanent seats on the UN Security Council. यूरोपीय संघ के दो सदस्यीय देश ब्रिटेन और फ्रांस सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं। The EU includes several non-permanent members of the UNSC. This has enabled for this, this has enabled the EU to influence some US policies, such as the current US position on Iran's nuclear program. यूरोपीय संघ के कई और देश सुरक्षा परिषद के अस्थायी अस्थायी सदस्यों में शामिल हैं। इसके चलते यूरोपीय संघ अमेरिकी अमेरिका समेत सभी मुल्कों की नीतियों को प्रभावित करता है।
Its use of diplomacy, economic investment and negotiations rather than coercion and uh, coercion and military force has been effective as in the cause uh, sorry as in the case of its dialogue with China and on human rights and environmental degradation. पता नहीं क्या हो रहा है आज। ईरान के परमाणु कार्यक्रम से संबंधित अमेरिकी नीतियों को हाल के दिनों में प्रभावित करना इसका एक उदाहरण है। चीन के साथ मानव मानवाधिकारों के उल्लंघन और पर्यावरण विनाश के मामलों पर धमकी या सैनिक शक्ति का उपयोग करने की जगह कूटनीति, आर्थिक निवेश और बातचीत की इसकी नीति ज़्यादा प्रभावी साबित हुई है। Mil Militarily, the U EU's combined armed forces are the second largest in the world. सैनिक ताकत के हिसाब से यूरोपीय संघ के पास दुनिया की सबसे बड़ी सेना है। Its total spending on defence is second after the US. इसका कुल रक्षा बजट अमेरिका के बाद सबसे अधिक है। Two EU member states, Britain and France, also have nuclear arsenals of approximately 550 nuclear warheads. यूरोपीय संघ के दो देशों ब्रिटेन और फ्रांस के पास परमाणु हथियार हैं और अनुमान है कि इनके जखीरे में करीब 550 परमाणु हथियार हैं। It is also the world second most important source of space and communications technology. अंतरिक्ष विज्ञान और संचार प्रौद्योगिकी के मामले में भी यूरोपीय संघ का दुनिया में दूसरा स्थान है। As a supranational organization, the EU is able to intervene in economic, political and social areas. अधिराष्ट्रीय संगठन के तौर पर यूरोपीय संघ आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक मामलों में दखल देने में सक्षम है। But in many areas its member states have their own foreign relations and defence policies that are often at odds with each other. लेकिन अनेक मामलों में इसके सदस्य देशों की अपनी विदेश और रक्षा नीति है जो कई बार एक दूसरे के खिलाफ भी होती है। Thus, Britain's Prime Minister Tony Blair was America's partner in the Iraq invasion, and many of the EU's new members made up the US-led coalition of the willing, whereas Germany and France opposed American policy. यही कारण है कि इराक पर अमेरिकी हमले में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री टोनी ब्लेयर तो उसके साथ थे, लेकिन जर्मनी और फ्रांस इस हमले के खिलाफ थे। यूरोपीय संघ के कई नए सदस्य देश भी अमेरिकी गठबंधन में थे। There is also a deep-seated Euro-skepticism in some parts of Europe about the EU's in integrationist agenda. Thus, for example, Britain's former Prime Minister Margaret Thatcher kept the UK out of the European market. Denmark and Sweden have resisted the Maastricht Treaty and the adoption of the euro, the common European currency. This limits the ability of the EU to act in matters of foreign relations and defense. Europe के कुछ हिस्सों में यूरो को लागू करने के कार्यक्रम को लेकर काफ़ी नाराजगी। यही कारण है कि ब्रिटेन की पूर्व प्रधानमंत्री मार्गरेट थैचर ने ब्रिटेन को यूरोपीय बाजार से अलग रखा। डेनमार्क और स्वीडन ने मास्टर मास्टी मास्ट्रिस्ट संधि और साझी यूरोपीय मुद्रा यूरो को मानने का प्रतिरोध किया। इसके विदेशी इससे विदेशी और रक्षा मामलों में काम करने की यूरोपीय संघ की क्षमता सीमित होती है।
अब है हमारा topic association of South East Asian Nations यानी कि एशियन। इसको हम लोग पढ़ेंगे मैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी क्या है कि मैं थोड़ा तबीयत भी ठीक नहीं है, जैसे तैसे मैं पढ़ा रही हूँ, आप लोग को लग ही ना होगा मैं बीच बीच में बहुत अटक रही हूँ क्योंकि मेरे को थोड़ा उतना थोड़ा मतलब वीकनेस टाइप लग रहा है। तो हम लोग पढ़ेंगे इसको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching the video.